आज मैं आपको होममेड औरियो शेक बनाना सिखाता हूं सबसे पहले हमें दूज चाहिए और शुगर चाहिए क्रीम होमेड ये चोकलेट सिरप है आप है ना हैरिशेज का चोकलेट सिरप भी उज़ कर सकते हो और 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 बिस्केट चाहिए और फरस्ट और अमेरिक जग चाहिए होगा उसमें हम एक ग्लास मिल्क आड़ करेंगे और शुगर एक दो त्री चाहर चाहर टेबल स्पून शुगर आड़ करेंगे और फोड़ी सी हमें क्रीम आड़ करने होगी एक दो तीन टेबल स्पून हमें क्रीम आड़ करने है इसके बाद फोड़ असे इसमें हम चॉकलेट सिर्प आड़ करेंगे दो टेबल स्पून और दो ओरियो शेक डालेंगे एक ग्लास के लिए दो ओरियो बिस्किट क्रश करके डालेंगे इसके बाद हमें चाहिए होगा एक हैंड ब्लेंडर इसको अच्छे से ब्लेंड करने के लिए आप इसके लिए मिक्सर भी यूज कर सकते हैं इसको ब्लेंड करने के लिए इसके बाद हमें इसको ब्लेंड करने के लिए इसके बाद हमें इसको बाहर से आउट साइड से एक ग्लास को गार्निश करने के लिए चॉकलेट सिरप यूज कर सकते हैं और शुगर पाउडर झाल पाउडर शुछरा की बाउडर पाउडर शुटर भाउडर बाउड़ बाउडर शुटर पाउडर जसके लिए एक लिए खकार भाउडरा हमें इसको बाउड़र। यह देखें गाइस आप इसको बाहर से ऐसे एक डेकोरेट कर सकते हैं यह मैंने अपने चॉकलेट चॉकलेट कमपाउंड से अपने होमेड चॉकलेट सिरफ बनाये हुआ है अब आपको इसको ग्लास में डालना है यह आपका ओर्यो शेट डेडी अब गार्निश के लिए हमको उपर से एक क्रेश करके ओर्यो डालना है और यह लीजिए आपको यह ओर्यो शेक रेडी यह ओर्यो शेक रेडी हो चुका है अगर जो अच्छा लगे तो आप अमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिस्ट अगर उप्सक्राइब कीजिए और जो शेक रेडी हो शेक रेडिए यह बड़ शेक रेड़ खाईब कीजिए जिस्ट इस विए खाईब कीजिए और जिस्ट झाल